जय बालाजी दोस्तों, आज मैं आपके सामने भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी यानी चौथ की कहानी लेके आई हूँ। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सुनिए चौथ की व्रत की कथा। एक बुढ़िया माई के ग्वाले बछालिया नाम का बेटा था। बुढ़िया माई बेटे के लिए बारह महीने की चारों चौथ करती थी। गरीबी के कारण उसका बेटा जंगल से लकड़ी काट कर उनको शहर में बेचकर अपना गुजारा बसारा करता था। उसकी माता रोजाना उन लकड़ियों के गट्ठे से दो लकड़ी रख लेती और चौथ के दिन बेटे से छुपाकर उनको बेचकर उनका सामान ले आती और पांच लड्डू बनाती, एक गणेश जी को चढ़ाती, एक चौथ माता को चढ़ाती, एक ब्राह्मण को देती, एक आप खाती और एक बेटे को देती। एक चौथ के दिन बेटा अपनी पड़ोसन के घर गया और लड्डू तभी पड़ोसन लड्डू बना रही थी। उसने पूछा कि आज क्या तुम्हारे जो लड्डू बनाए जा रहे हैं? तब वो बोली, आज तो मैं तो आज ही बना रही हूँ, तेरी माँ तो चारों चौथ पर लड्डू बनाती है। वह घर आकर माँ से बोला कि मैं इतनी मेहनत से कमाता हूँ और तुम माता पर सारा खर्च कर देती है। वह बोला कि या तो चौथ माता को ही रख ले या फिर मेरे को ही। उसने बेट तभी माँ ने बेटे से कहा कि मैं ये सब तेरे लिए ही तो करती हूँ, सो मैं तुम्हें छोड़ सकती हूँ, लेकिन चौथ माता को तो नहीं छोड़ सकती। सो इतना सुनते ही बेटा उसका घर छोड़कर बाहर जाने लगा। उसकी माता ने कहा कि बेटा जब तू जा ही रहा है तो मेरे तेरे साथ ही आंखें लेते जा, जब भी तुझे कोई संकट पड़े तो ये चौथ माता का नाम लेकर ये आंखें पूर देना। बेटे ने सोचा कि ये सब बकवास है, इनमें कुछ नहीं रखा, लेकिन माँ कहती है तो चलते लेते हैं और बाहर जाके इन्हें फेंक देंगे। घर से जब बेटा निकला तो आगे पहुंचा तो उसने देखा कि खून की नदी बह रही है। उसको कहीं रास्ता नहीं दिखाई दिया तो वह घोर संकट में फंस गया और हताश होकर बैठ गया। उसको थोड़ी देर बाद माँ के द्वारा दिए आंखें याद आए। उसने माँ से जैसा कहा था उसी प्रकार उसने चौथ माता का नाम लिया और झट से वह आंखें पूर दिए तो संकट टल गया। तभी वह आगे चला, आगे गया तो घनघोर अंधेरा व उजाड़ था। उसने मन में सोचा कि मुझे शेर या बगीरा खा जाएगा। इतने में ही एक शेर उसके सामने दहाड़ते हुए आ गया। उसने झट से अब आखा लिया और चौथ माता का नाम लेकर पूर दिए और बोला, हे चौथ माता, अगर तू सच्ची है तो मेरी रक्षा करना, मुझे आगे का रास्ता दिखाना। ऐसा करते ही शेर भाग गया और उसे आगे का रास्ता मिल गया। वह चलते चलते एक राजा की नगरी में पहुंचा। देख तभी उसने ये देखा कि एक बूढ़ी औरत रोते हुए लड्डू बना रही है। वह बुढ़िया के पास जाकर बोला कि माता आप क्यों रो रही हो?
उसने कहा कि यहाँ का राजा बड़ा कसाई है, हर रोज अपनी नगरी में किसी न किसी आदमी की बलि देता है। मेरे भी एक बेटा है, उसकी कल बलि चढ़ जाएगी, उसी के लिए लड्डू बना रही हूँ। वह बोला, उसने अपने बेटे के बदले मुझे लड्डू खिला दे माता, मैं राजा की बलि चढ़ने के लिए चला जाऊंगा। लाख मना करने के बाद भी वह नहीं माना तो बुढ़िया ने अपने बेटे की जगह उसको लड्डू खिला दिए। बलि के लिए राजा के पास और बलि के लिए राजा के पास उसे भेज दिया। राजा ने अपने मंत्रियों को आदेश दिया कि उसको हाव में चुन दिया जाए। मंत्रियों ने भी वैसा ही किया और उसे हाव में चुन दिया। उसने तो आवाज उसे उसने वो आंखें पूर दिए और तीन ही दिन में वह हाव पक गया। हाव के पास बच्चे खेल रहे थे। उन्होंने उसमें से एक आ, को आवाज आई। बच्चे ने राजा से जाकर बोला कि हाव पक गया। राजा ने सोचा कि हाव तो आठ दिन में पकता है, आज तीन दिन में ही कैसे पक गया। जाकर देखा तो सोने चांदी के कलश हो गए और अंदर से आवाज आई कि भाई धीरे धीरे उतारो, अंदर मैं भी बैठा हूँ। राजा ने आदमी से डर गए और बोला कि अंदर तो कोई भूत दैत्य होगा। जब वो बोला कि मैं तो वही आदमी हूँ, तो उसने हाव में जिसने आप लोगों आप लोगों ने जिसको हाव में चुना था, देखा तो अंदर से हरे हाव को जब उठाकर देखा तो अंदर से हरे हरे ज्वारे उग रहे थे। उनको राजा के पास ले गए। राजा ने पूछा, तू कैसे बच गया? वह बोला, मेरी माँ मेरे लिए चौथ माता का व्रत करती थी। घर जब मैं घर छोड़कर रवाना हुआ तो उसने मुझे आंखें दिए थे, सो मैं वही आंखें पूर कर बैठ गया और मेरा बाल भी बांका नहीं हुआ और मैं बच गया। लेकिन राजा ने इस बात को झूठी ही मानी और कहा कि तुझे सांकल से बांधकर घोड़े पर बिठाकर शहर में घुमाया जाएगा। अगर घुमाया जाएगा, मैं सच्ची चौथ माता को तभी मानूंगा जब सांकल तेरे से खुलकर मेरे में बंध जाएगी। वो आंखें पूर कर बोला, चौथ माता जब दिखा तेरा चमत्कार, झट से सांकल खुलकर राजा के बंध गई। राजा ने चौथ माता को शीश नवाया और माता के सामने प्रतिज्ञा की कि हे माता, आज के के बाद किसी की बलि नहीं दी जाएगी, मैं जिंदगी भर तेरी पूजा करूंगा। राजा ने सद्बुद्धि राजा को सद्बुद्धि आ गई और लड़के को धन्यवाद देते हुए अपनी पुत्री की शादी कर दी और दहेज में खूब धन दौलत देकर घर से विदा कर दिया। वह वह वापस घर पर लौट आया। बुढ़िया माँ ने अपने बेटे के साथ बहू को भी पाकर बहुत खुश हुई और चौथ माता को ध्यान कर चौथ माता का ध्यान करने लगी। हे माता, ये तेरा ही प्रताप है कि मेरा बेटा रूठा हुआ बेटा वापस आया, घर लौट आया। हे माँ, जिस तरह मुझे मेरे बेटे से मिलाया, धन दौलत के भंडार भरे, उसी प्रकार भक्तों की सभी भक्तों की मनोकामना पूर्ण करना। जय चौथ माता की।